Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं Defense Export की। बात जब Defense Export की हो रही है तो आप समझ जाइए कि इंडिया का नंबर कहाँ पे है और इंडिया कहाँ स्टैंड करता है। आप इसको अगर फ्यूचर पर्सपेक्टिव से देखोगे तो आप देखोगे इंडिया का अभी दूर दूर तक कहीं नंबर नहीं है, लेकिन एक मेजर फोकस इंडिया का अब Defense Export के ऊपर चल रहा है। जैसे ही अभी रशिया और यूक्रेन का जो मेन वॉर आप देख रहे हो, डेली सुन रहे होंगे अलग-अलग तरीके की, मैं तो अगर आप क्लियरली ये कहूं कि वो डिफेंस के लिए एक, एक मैं कहूंगा एक शो काइंड ऑफ सिचुएशन चल रही है। जैसे आपने देखा होगा आ, किस तरीके से एयर शो होते हैं एंड ऑल, उसी तरीके से एक शो चल रहा है जहां पे अमेरिका अपने वेपन्स का, रशिया अपने वेपन्स का और नाटो की और कंट्री, चाहे वो टर्की की बात करें या फिर बात करो ब्रिटेन की बात करो, ये सब अपने अपने वेपन्स का वहां पे जो है वो एक शो कर रहे हैं और ह्यूमैनिटी के बारे में किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे कितने लोग वहां पे हताहत हो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बहुत बड़ा बिजनेस है, बहुत बड़ा ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का ये बिजनेस है, जिसमें मेजरली नंबर वन पे यूएसए आता है, नंबर टू पे रशिया आता है। तो जरा सोचिए कितना बड़ा ये जगह जगह आप देखते होंगे, आज इराक, कल मैं कहूंगा सीरिया, कभी यमन, कभी नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज, चाहे वो लीबिया हो, कोई भी देखिए, तो ये सारा सबका अपना एक ऑब्जेक्टिव छुपा हुआ है इसके पीछे। देखिए मैं आपको, आप खुद देखिए, एक बिल्कुल लेमन वाले सिस्टम में देखिए भाई, जिसके हथियार बिक रहे हैं वही चाहेगा कि लोग हथियार यहाँ पे उसका यूज करेंगे। जब यूज करेंगे डर का माहौल होगा तभी खरीदेंगे, खरीदेंगे तो बिक्री होगी, बिक्री होगी तो किसको फायदा होगा? इन्हीं कंट्रीज को फायदा होगा जो कि आज शांति के सबसे बड़े ठेकेदार बने हुए हैं। अब आप कहोगे यार क्या बात कर रहे हो, शांति के सबसे बड़े ठेकेदार। देखिए अमेरिका, आपने देखा होगा जगह जगह शांति के नाम पे कितने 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 वॉर्स हो चुके हैं, चाहे अफगानिस्तान की बात करो, इराक की बात करो, लीबिया की बात करो। ये देखिए सबसे बड़ा आर्म एक्सपोर्टर यही है, यही है। ये दोनों देशों के बीच में आपस से टकराव लेके अभी देखिए, और अगर आप देखोगे यूक्रेन और रशिया दोनों आपस में मिले जुले थे, एक साथ ही थे। भाई हथियार बेचने हैं अमेरिका को, अपने अभी एड देगा, बाद में हथियार देगा, भाई फाइटर प्लेन बिकेंगे, मिसाइल्स बिकेंगे। चाहे अभी के टाइम पे अगर आप देखोगे तो क्या मेजरली स्टिंगर मिसाइल्स, जैवलिन, ये सारी चीजें आप देखोगे, एंटी टैंक, ये सब यही बिक, यही मिसाइल्स किसकी बिक्री है नेटो कंट्रीज में, मेनली यूएसए की। अभी आप सोच रहे होंगे कि भाई एड जा रही है, एड जा रही है, ह्यूमैनिटी के नाम, नाम पे कुछ नहीं है, सब कुछ बिजनेस है, समझ लीजिए इस चीज को। यूएसए और दूसरे नंबर पे रशिया, फिर फ्रांस। देखिए इंडिया, इंडिया तो सब जगह से बैलेंस करके रखता है, ये अमेरिका से भी खरीद लेता है, रशिया से भी खरीद लेता है, फ्रांस से भी खरीद लेता है, अभी जर्मनी। अब इंडिया का यहाँ पे नंबर कहाँ है? अब आपको यार इंडिया का तो कहीं पर नंबर दिख ही नहीं रहा है। नंबर है, ये देखिए बहुत ही कम में है, लेकिन इंडिया का जो नंबर है, तो मुझे ऐसा लगता है जब इंडिया का नंबर नहीं है तो इंडिया आने वाले टाइम पे यहाँ पे बहुत ही जबरदस्त ग्रोथ आपको दिखा सकता है। और इसीलिए एक स्टॉक जिसका नाम है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited आपके लिए आ रहा है। गार्डन रीच को आप तसल्ली से देखिए, ये प्रीमियर शिप बिल्डिंग कंपनी है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का जो है एडमिन कंट्रोल यहाँ पे है, और मेजरली ढेर सारे अभी देखिए इसको एक्सपोर्ट भी करने हैं वॉरशिप। तो आगे ना एक्सपोर्ट में देखिए इंडिया का फोकस अब एक्सपोर्ट के ऊपर है, और हंड्रेड वॉरशिप इंडिया नेवी को भी यहाँ पे देने हैं। ऑलरेडी ऑर्डर पड़े पड़े हैं, काम में बहुत कम, मैं कहूंगा काम की जो रिक्वायरमेंट है वो ज्यादा है और भरे पड़े हैं। देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन सत्ताईस सौ करोड़, प्रॉफिटेबिलिटी बाईस प्रतिशत के हिसाब से बढ़ रही है, डेट फ्री ये शेयर है ना के बराबर। अर्निंग पर शेयर देख सकते हो आप करंट प्राइस के हिसाब से। और अब मैं आपको जो नंबर्स दिखाऊंगा उनको देखिए तसल्ली से और समझने की कोशिश कीजिए। नंबर्स, रेवेन्यू देखिए लगातार बहुत ही बढ़िया, प्रॉफिटेबिलिटी देखिए जो सौ करोड़ भी नहीं था आज दो सौ करोड़ का प्रॉफिट है, अमेजिंग है कि नहीं है। तो नंबर्स, अर्निंग पर शेयर देखिए जो आठ रुपए की अर्निंग पर शेयर थी आज सोलह रुपए से ऊपर है। तो ग्रोथ दिख रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी, रेवेन्यू में नंबर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। लेकिन ये स्टॉक हमारी नजरों में क्यों आया? कल हमने इन्हीं चीज पे बात करी थी, डिफेंस एक्सपोर्ट की जब बात आती है हमने ड्रोन की बात करी थी। ड्रोन में जब टर्की बहुत आगे जा रहा है तो इंडिया भी, मुझे लगता है कि इंडिया के अंदर कैपेबिलिटी है। हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करी थी, मशीन लर्निंग की बात करी थी, हमने टेक्नोलॉजी की बात करी थी, तो इंडिया को आप हल्के में मत लेना भाई। अगर जहां पे टेक्नोलॉजी इस तरीके से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ए आई, एम एल इनकी बात आती है तो इंडिया को बिल्कुल भी हल्के में कोई भी दुनिया का देश नहीं ले सकता है, और अमेरिका तो खास करके, क्योंकि अमेरिका की बड़ी बड़ी कंपनी सब इंडियंस ही चला रहे हैं। बस ये है कि आज की डेट में पहले आपको लगता होगा कि हाँ अमेरिका में पैसा है, लेकिन आज इंडिया के अंदर भी जबरदस्त टेक्नोलॉजी सेगमेंट में कोई कमी नहीं है पैसे की। तो इसीलिए ये इंडिया को अब कोई भी कंट्री हल्के में नहीं लेती जब बात आती है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, आईटी सेगमेंट से रिलेटेड। तो इंडिया बहुत बड़ी एक सुपर पावर है इस सेगमेंट में, सुपर पावर मैं कहूंगा। आप इस पोटेंशियल को देखिए, अभी ये पोटेंशियल काइनेटिक में कन्वर्ट नहीं हुआ। जब आप बात करते हो ना हमेशा काइनेटिक और पोटेंशियल की बात करते हो, तो ये पोटेंशियल अभी कंप्लीटली काइनेटिक में कन्वर्ट नहीं हुआ, लेकिन इस पोटेंशियल को हर कोई दुनिया का देश जानता है, समझता है। इसीलिए इंडिया को मैं कहूंगा देखिए गार्डन रीच शिप बिल्डर की हमने बात करी इंडिया की, तो हम टेक्नोलॉजी सेगमेंट में मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पे इंडिया इज द फ्यूचर. और आप देख सकते हो इस स्टॉक को देखिए, और ये स्टॉक क्यों नजरों में आया, ये शिप बिल्डिंग का काम है इसका और मेजरली एक्सपोर्ट से रिलेटेड चीजें इसके ऊपर काम कर रहा है। तो आगे आने वाले टाइम पे यही नहीं, जैसे आपने देखा होगा टर्की एक बहुत बड़ी, बहुत बढ़िया मैं कहूंगा एक्सपोर्ट से रिलेटेड चीजों में इवॉल्व होके आया है, तो उसी तरीके से अब इंडिया का आने वाला टाइम जो है वो इंडिया का है। अब इसी स्टॉक के अगर मैं मंथली चार्ट को गार्डन रीच शिप बिल्डर को आपको दिखाऊं तो आप देखिए बिल्कुल यही कारण है ये स्टॉक हमारी रडार में। इससे पहले भी हमने इस, इसी एरिया में इसके वीडियोस आपके सामने बनाए थे, ये देख सकते हो आप बिल्कुल रैली और अभी ये करेक्शन चल रहा है, काइंड ऑफ पुल बैक आप इसको कहेंगे, लेकिन ये मंथली का चार्ट है तो बहुत आगे की उम्मीदें इससे हैं। ये गार्डन रीच शिप बिल्डर से मैं आपको अगर मंथली पे आरएसआई को दिखाऊं तो बहुत बढ़िया जगह पे कंसोलिडेट ये कर रहा है। नाउ चलते हैं वीकली पे और समझने की कोशिश करते हैं कि वीकली में क्या सिचुएशन चल रही है। वीकली चार्ट को आप जब देखोगे तो आप कहोगे यार हाँ बड़ी बड़ी खरीदारी जरूर हो रही है। और जब एक रैली आती है, अब आप खुद देखिए ये कहां से किन लेवल से गया है। 2019 में 80 का लेवल था और अभी देखिए 280 का लेवल। अगर आप टाइम को देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा नहीं कि भाई जो कोविड के टाइम पे भी गिरावट आई थी उससे कुछ ज्यादा असर देखने को मिला। आप देखिए 80-90 के लेवल से ये 280 का लेवल आपको कम जरूर लग रहा होगा, लेकिन ये पिछले 2-3 सालों में आपका जो पैसा है वो 2 गुना 3 गुना के अराउंड तक ये मान के चलिए, बल्कि ज्यादा ही। और अब इस करेक्शन को मैं इसलिए इंपॉर्टेंट आप कह रहा हूं, देखिए, क्योंकि स्मार्ट मनी को देख सकते हो आप, और आने वाले टाइम पे क्योंकि इसका अगर आप हिस्सेदारी देखोगे तो सरकार की बहुत अच्छी खासी हिस्सेदारी यहाँ पे है। जब एक्सपोर्ट के ऊपर मेजर फोकस होगा तो definitely there will be private players जो इसमें इनवाइट किए जाएंगे फंडिंग के लिए, पैसे के लिए। अब आप खुद सोचिए जब एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स आएंगे तो उसके बाद ऑलरेडी अभी 100 तो इंडियन नेवी के लिए यहाँ पे शिप्स यहाँ पे बनाने हैं, तो मुझे लगता है कि ऐसा आने वाले टाइम पे यहाँ पे प्राइवेट प्लेयर्स को, बल्कि जो 75% की जो सरकार की हिस्सेदारी जो भी वहां पे है उसको और सरकार यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके वहां पे रिलीज करेगी, जिसकी वजह से क्योंकि प्रॉफिटेबल कंपनी होती है तो प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पे दबा के, मैं कहूंगा कि आंख बंद करके उन्हें पता है प्रॉफिट दिख रहा है, रिवेन्यू दिख रहा है, फ्यूचर विजन दिख रहा है, एक्सपोर्ट्स दिख रहे हैं, तो इसीलिए पैसा आराम से आ सकता है। बात करेंगे लाइन चार्ट पे। अब आप देखिए लाइन चार्ट पे, ये लाइन चार्ट इसीलिए ड्रॉ किया, इस ब्रेकआउट को देखिए, इस ब्रेकआउट के बाद आप देखोगे कि हाँ ये करेक्शन, ये pull back kind of situation चल रहा है। लास्ट टाइम पे इस ब्रेकआउट के नियर आपके लिए हम वीडियो जरूर लेके आए थे, ये 200 की सीरीज में गार्डन रीच शिप बिल्डर का, और एक बढ़िया रैली इसने हमको दी थी। अभी हम लास्ट वीडियो को जो लेके आए थे उसको आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर देंगे, उसको देखिए समझिए। लेकिन अब जो है, अब मैं कहूंगा ये पुल बैक का टाइम चल रहा है, ये देखिए ये पुल बैक का टाइम अब चल रहा है और फिर अगली रैली की तैयारी होगी। फिलहाल हम वीकली चार्ट पे फिर से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए वीकली चार्ट आपने देखा, वीकली का अभी आरएसआई हमारा डाउन आया है तो आरएसआई वापस चले जाएगा सुपर मोमेंटम एरिया में, that will be big opportunity. और उसके साथ साथ डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। देखिए डेली टाइम फ्रेम पे एज यूजुअल हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि कभी भी हम 200 एसएमए से नीचे जाके अगर हम बड़े टाइम फ्रेम यानी कि लंबे समय के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ सालों के लिए स्टॉक्स को बाय करने की कोशिश करें तो वहां पे हमारा मोमेंटम बरकरार रहे।
मोमेंटम में लॉस नहीं होना चाहिए। अगर मोमेंटम में लॉस होगा तो वो गड़बड़ी के संकेत होते हैं कि भाई अभी और करेक्शन आ सकता है। बट फिलहाल वापस ये मोमेंटम जो कि अभी लास्ट मैं कहूंगा ये कैंडल जो बनी हुई है थर्सडे की होली से पहले वाली कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट, जो आप खुद देखिए कि किस तरीके से ये पार्ट यहाँ पे रिजॉल्व होता हुआ आपको दिख रहा है। इसका मतलब अगली जो रैली है वो यहाँ पे बुलिश क्रॉस में इनको कन्वर्ट कर देगी। 200 एसएमए का सपोर्ट बढ़िया, देखिए ये सिचुएशन देखिए, और फिलहाल ये ऊपर जाने के बाद अगला जो करेक्शन होगा that will be again very important part. Now coming on to the RSI thing, देखिए अगला करेक्शन ये एरिया इसको लेके जा रहा है 60 से ऊपर आरएसआई पे, देखिए, और उसके बाद जो करेक्शन आएगा वो इन एरियाज में आएगा जो कि हमें देखने को मिलेगा एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा सुपर मोमेंटम एरिया में करेक्शन, और उसी तरीके से देखने को मिलेगा एमएसीडी में सेंटर लाइन से ऊपर मोमेंटम का गेन। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। प्राइस एक्शन की सीरीज अगर आपने अब तक नहीं देखी तो इसको देखिए, समझिए, बहुत कुछ सीखने को इसमें है, उनको सीखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.